Hello friends, तो आइए आज बात करते हैं एपिसोड 992 की। तो आइए फिर शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है लूफी और यमाटो से, जहां पर लूफी यमाटो से बोलता है कि तुम किस इंसान की बात कर रही हो। यमाटो बोलती है कि जब तक तुम सुन नहीं लोगे तब तक मैं तुम्हें यहां से जाने नहीं दूंगी। तो अब इन दोनों में समय को लेकर बहस हो जाती है। तो लूफी बोलता है कि ठीक है, मैं तुम्हें एक मिनट देता हूं अपनी बात समझाने के लिए। इसके बाद हमें दिखाया जाता है ओरोची, जो बोलता है कि ये कुजुकी ओडिन का बेटा है, ये अभी तक जिंदा कैसे है, ये अभी तक बच्चा क्यों है, क्या आप लोग इसके बारे में जानना चाहते हो? तो वहां पर जो ऑडियंस होती है वो एकदम से शोर मचाती है कि हाँ भैया हमें जानना है, हमें जानना है। ऑडियंस में एकदम सा एकदम जुनून, एकदम जोश सा जाग जाता है। जिसके बाद ओरोची बोलता है कि सुनो फिर, जिस दिन कुजुकी ओडिन मारा गया था उस दिन उसका कासिल भी बर्बाद हो गया था, लेकिन उसके अंदर कुछ लोग थे जो एकदम हवा की तरह गायब हो गए थे। अब सोचो वो लोग कहां गए? वो लोग फ्यूचर में चले गए थे 20 साल आगे, और ये संभव हुआ था कुजुकी तोकी की वजह से, क्योंकि वो एक चुड़ैल थी। मोमो ओरोची से बोलता है कि तुम मेरी मां की बेइज्जती कर रहे हो, तुमने मेरी मां को चुड़ैल बोला है, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। मोमो बोलता है कि मैं भले ही मर जाऊं, लेकिन जो मेरे पापा का सपना है वो पूरा होके ही रहेगा। जो मेरे साथी हैं और जो लूफी हैं, ये लोग मिलकर वानो का दरवाजा खोल के रहेंगे। इसके बाद हमें दिखाया जाता है लॉ और उसकी सबमरीन। इनके सामने चुनौतियां होती हैं क्योंकि पानी में बवंडर आया होता है तो इन्हें आगे भी बढ़ना होता है। और जो akazaya के members होते हैं वो बोल रहे होते हैं कि बस एक बार पहुंच जाएं, हम लोग काइडो की मुंडी उड़ा के मानेंगे, और मतलब एकदम जोश से भरे हुए होते हैं। और फिर जो है जो सबमरीन होती है वो एक अंत तक पहुंचती है। उसके बाद लॉ अपना रूम और शैम्बल्स का यूज करता है और akazaya members को अपने साथ ओनिगाशिमा में पहुंचा देता है। इसके बाद ये लोग आगे बढ़ रहे होते हैं कि तभी एक आवाज आती है और इनके पास cat viper आके गिरता है। फिर वहां पर ईजू आती है और फिर वहां पर मार्को भी आ जाता है। कीकू जब ईजू की तरफ देखती है तो उसकी आंखें नम हो जाती है। फिर वो अपने बड़े भाई से मिलती है। इसके बाद वो लोग cat viper से मिलते हैं, मार्को से मिलते हैं। मार्को बोलता है कि मैंने समुद्र में कुछ देखा है तो जरा मैं उसे चेक करके आता हूं, और मार्को वहां से चला जाता है।
इसके बाद असुरा दोजी अपनी स्वॉर्ड उठाता है और वो ओनिगाशिमा की तरफ इशारा कर रहा होता है और सब एकदम से तैयार हो जाते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है काइडो, जो बोलता है कि उन्होंने अभी तक यमाटो को नहीं ढूंढा है। अरे यार कैसा बच्चा है मेरा। और फिर वो बोलता है वाह हुआंग, ये बताओ लिनलिन अभी तक तैयार हुई कि नहीं हुई? तो हुआंग बोलती है कि वो तैयार हो चुकी है। काइडो बोलता है कि ये तुम्हें मुझे पहले बताना था। और अब काइडो एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ जाता है। काइडो गेट खोलता है, एग्जीक्यूशन प्लेटफॉर्म पर पहुंचता है, काइडो खड़ा होता है, उसके साथ ऑल स्टार्स खड़े होते हैं। वो देखने में बहुत ही ज्यादा ऑसम लगते हैं, बहुत ही ज्यादा ऑसम। इसके बाद काइडो बोलता है कि ये एग्जीक्यूशन बोरिंग हो रहा है, चलो इसमें कुछ मजेदार ऐड करते हैं। और वो एक न्यू ओनिगाशिमा प्रोजेक्ट के बारे में बात करता है। इसके बाद हमें दिखाए जाते हैं लूफी और यमाटो, जहां पर लूफी यमाटो को अब पांच मिनट देता है अपनी बात समझाने के लिए। जिसके बाद यमाटो बोलती है, एक दिन मैंने अपने पिताजी से बोला कि मुझे कुजुकी ओडिन की तरह बनना है, तो उन्होंने मेरी मार लगा दी। मैंने 20 साल पहले कुजुकी ओडिन का एग्जीक्यूशन देखा था और वो बड़ा ही निराशाजनक था। मेरे पास उनकी एक नोटबुक भी है जिसमें उन्होंने अपनी जर्नी के बारे में लिखा है और काफी सारी इंपॉर्टेंट बातें भी हैं जो हमें जाननी चाहिए। मैंने आज तक उनसे ज्यादा कमाल का समुराई नहीं देखा है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि एपिसोड कैसा था। दोस्तों एपिसोड बढ़िया था क्योंकि एपिसोड में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन भी थी। काइडो का जो क्रू दिखाया गया था, मतलब ऑल स्टार के साथ जब काइडो को दिखाया था तो वो बहुत ही कमाल का सीन था। मतलब चारों तरफ से लाइट और जो उनकी आंखें चमक रही थी वो देखने में मजा ही आ गया। इसके बाद निको रोबिन की भी हालत खराब थी, मतलब काफी ज्यादा। और जो मार्को की एंट्री थी, ईजो की एंट्री थी और कैट वाइपर का आना, क्रू में एकदम से मतलब akazaya में एकदम से जोश बढ़ गया है कि अब हमारे पास backup है, हमारे पास मार्को है, cat viper है, ईजू है, इनके साथ हम लड़ सकते हैं। तो मतलब बहुत अच्छा एपिसोड था और जो एंट्रियां तो हमें दिखाई गई आज वो बहुत ही बढ़िया थी क्योंकि इससे akazaya के members में जोश आ गया है। तो मैं यही कहूंगा कि एट the end episode कमाल का था। तो मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।